नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मित्रों, आप सभी लोग जानते हैं कि 2022 में डीएलएड का फॉर्म चल रहा है और आप सभी लोगों के सभी लोगों के मन में जो है कुछ संख्याएँ हैं, कुछ समस्याएँ हैं, कुछ दिक्कतें आपको आपके फॉर्म के भरने को लेकर के आ रही हैं। मित्रों, मैं बता दूं, मैं कोई साइबर कैफ़े वाला नहीं हूं कि मैं आपको फॉर्म भर के दिखाऊं, ना ही मैं कोई ऐसा इस टेक्निकल जानकार हूं कि आपको इस बारे में अवगत कराऊं। मेरा कार्य जो है पढ़ाना लिखाना है, लेकिन कुछ बच्चे हमारे ऊपर ट्रस्ट करते हैं, विश्वास करते हैं, उनके विशेष मांग पर मैं ये वीडियो दे रहा हूँ। लगातार आप लोग अगर आपको अगर पर्सनल कोई दिक्कत होती है मित्रों, तो आप जो है मैं आपको अपनी इंस्टाग्राम आईडी दे रहा हूँ, अगर आप नहीं चलाते हैं तो चला लीजिए, है ना। इंस्टाग्राम आईडी अगर आप इंस्टाग्राम नहीं चलाते चला लीजिए, क्योंकि मेरे पास वही एक संपर्क का माध्यम हो सकता है। मैं अपना मोबाइल नंबर आपको नहीं दे सकता हूँ, क्यों? क्योंकि मोबाइल नंबर दे दूंगा तो काफ़ी ज़्यादा समस्याएं हो जाएंगी, दिन भर आप लोग कॉल करते रहेंगे तो दिक्कत होगी, है ना। तो आप जो है यही लिखिएगा, छोटे में लिखिएगा Nitin Upadhyay, N I T I N U P A D H Y A Y, Nitin Upadhyay 817। आप यहाँ पर हमें फॉलो कर लीजिएगा, फॉलो करके आप मैसेज वगैरह पर्सनली कोई दिक्कत होती है तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपका सोल्यूशन वहाँ पे दे दूंगा, है ना। डेली के डेली वीडियो बनाना मेरे लिए वर्तमान के समय में अच्छा भी नहीं लगता है और मैं वो कार्य नहीं करता हूँ जो कार्य यूट्यूब पर नए नए लोग आकर के करते हैं, क्योंकि उनका कार्य वही होता है। वर्तमान के समय में डीएलएड का एडमिशन चल रहा है तो डीएलएड का एडमिशन करा करके वो दस पाँच वीप्स ला करके चार छः हज़ार रुपये कमा लेंगे, बस वही उनका काम होता है। उसके बाद उनका दुकान बंद हो जाता है, एक दुकान उनकी चलना प्रारंभ हो जाता है, उसके बाद दुकान बंद हो जाता है, बंद हो जाता है, उनका कार्य होता है। मैं ऐसा कार्य नहीं करना चाहता हूँ, है ना। चलिए, आपके कुछ सवाल हैं जिन सवालों का उत्तर मैं इस वीडियो में दे देता हूं। सबसे पहली बात, क्या अंतिम तिथि आगे बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी? इसी इसी टॉपिक को लेकर के कम से कम यूट्यूब पर सौ डेढ़ सौ वीडियो बन गया होगा, है ना। और उस पर अच्छे खासे व्यूज भी आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि बच्चा परेशान है, बच्चा परेशान है, देख रहा है यार किसी यूट्यूब को देखने से, किसी यूट्यूबर को देखने से आपका अंतिम तिथि बढ़ जाएगी क्या? नहीं बढ़ेगी। और जिस दिन बढ़ेगी उस दिन सबको पता चल जाएगा। तो क्या आवश्यकता है कि आप दिन भर यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं? आप अपना कार्य, अपना अमूल्य समय वहां पे बर्बाद न करिए। मैं आपको इस वजह से बोल रहा हूं क्योंकि आप अगर हमसे जुड़ रहे हैं, Nishant ज्ञान से जुड़ रहे हैं, तो निश्चित रूप से आप बेहतरीन जगह पे और आपको गाइडेंस करना हमारा परम दायित्व है, है ना। आप ऐसा ना करिए, दिन भर यूट्यूब मत देखिए और इन चीज़ों को लेकर के तो बिल्कुल मत देखिए। जो भी होगा समय के साथ होगा, है ना। तो अंतिम तिथि आगे बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, तो मैं बता दूं 95% से ज़्यादा उम्मीद है कि आपकी अंतिम तिथि आगे बढ़ाई जाएगी। अगर अंतिम तिथि आगे नहीं बढ़ाएंगे ना तो 5000 भी एडमिशन नहीं कर पाएंगे। और जो डीएलएड और बीएड चलाया जाता है वर्तमान के समय में, तो नौकरी वाला दशा देख ही रहे हैं किस तरीके से नौकरी मिल रही है, है ना। इससे क्या होता है, इससे राजस्व की प्राप्ति होती है। कोई भी सरकार कोई भी कोर्स चलाती है तो राजस्व की प्राप्ति होती है। अगर 5000 एडमिशन नहीं हो पाएगा, कौन सा विद्यालय चलाए, कौन सा विद्यालय चल पाएगा? और जब विद्यालय नहीं चल पाएगा तो किसी मान्यता वगैरह समाप्त हो जाएगी, ताले लटक जाएंगे। तो कोई चाहेगा किसी का विद्यालय टूट जाए? नहीं चाहेगा ना। तो आपके जो प्राइवेट विद्यालय कमेटी होती है वह खुद इसके लिए जोर लगाएगी कि भैया आवेदन तिथि आगे बढ़ाया जाए, नहीं तो हम लोग पिछली बार तो बर्बाद हो ही गए थे, अब की बार तो एकदम कुएं में चले जाएंगे। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, आप पॉजिटिव सकारात्मक होकर के रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। आगे बात करते हैं, बिना फाइनल ईयर रिजल्ट आए फॉर्म डाल दे तो क्या होगा। मित्रों, बिना फाइनल ईयर के रिजल्ट आए आप फॉर्म डाल दे तो क्या होगा, मैं आपको बता दूं, आपको प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है। प्राइवेट कॉलेज में आपको एडमिशन मिल सकता है बिना बिना अंतिम वर्ष का रिजल्ट आए। और यह यह जो एडमिशन होता है, यह एडमिशन कुछ लोग कहते हैं अवैध होता है। मैं बताऊं, यह अवैध नहीं होता है, अवैध नहीं होता है, वैध होता है। क्यों? क्योंकि बाद में जो है उसे सही करवा लिया जाता है डाइट के माध्यम से। किसी भी प्राइवेट संस्था से आप बात करेंगे तो यही कहेंगे कि आप जो है गेस करके मार्किंग, गेस करके मार्क डाल दीजिएगा और मार्क डालने के बाद आप हमारे पास आइएगा, मैं एडमिशन कर लूँगा और एडमिशन वैलिड भी रहेगा, है ना। ऐसा कई लोगों के साथ पहले भी हुआ है। इक्कीस बैच में भी काफ़ी बच्चे हमसे जुड़े हुए थे। मैं इक्कीस बैच के साथ ही इस यूट्यूब पर आया था, तो काफ़ी बच्चे हमारे ऐसे भी हैं जो इस तरीके से एडमिशन लिए हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। आपका जो नंबर है, जितना नंबर आप पाने वाले हैं उससे थोड़ा सा कम करके आप नंबर डाल दीजिए और उसके बाद जो है जब आपका रिजल्ट आ जाएगा तो अपने आप सही करवा दिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होती है, है ना। लेकिन आप ये आखिरी चारा होता है, जब आपको कुछ नहीं दिखता है तब ये करिएगा। वर्तमान के समय में तो आपको लग रहा है कि डेट आगे बढ़ेगी तो कोई करने की आवश्यकता नहीं है, है ना। जब अंत में दिक्कत हो जाए तब ऐसी कार्य, ऐसा कार्य आप लोग करिएगा। और यह इसका जो एडमिशन होगा वो हमेशा प्राइवेट कॉलेज में ही तब हो पाएगा, सरकारी में नहीं हो पाएगा। क्योंकि सरकारी जो कॉलेज डाइट वाले होते हैं वो आपका आ, मतलब कि वहाँ बच्चों की दिक्कत नहीं होती, वहाँ पर बच्चे तो पहले से ठुसे हुए हैं, खुद वो खुद वो भगाना चाहते हैं, यार एडमिशन नहीं हो पाएगा, अपने कैंडिडेट का कर लें, है ना, ऐसा होता है। प्राइवेट कॉलेज में आओ भैया आओ, आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, हो जाएगा हो जाएगा, कोई दिक्कत, हर एक बात हो जाएगा, है ना, वहाँ पे होता है। प्राइवेट कॉलेज और सरकारी कॉलेज में यही अंतर है। उम्मीद है समझ पाए होंगे। जब आपका जो है आवेदन की अंतिम तिथि न बढ़े, आपके पास कोई चारा ही न हो, तब ये कार्य करिएगा, नहीं तो मत करिएगा, है ना। चलिए, और बिना फॉर्म डाले आपका एडमिशन भी नहीं हो पाएगा, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। ऐसा नहीं है कि आप फॉर्म ही ना डालें और आपका एडमिशन हो जाए। कोई प्राइवेट वाला कह रहा है कि बिना फॉर्म डाले ही एडमिशन हो जाएगा, नहीं हो पाएगा। आगे बात करते हैं, आयु कम है, परसेंटेज सही होने पर भी रजिस्ट्रेशन नहीं हो पा रहा है। किसी किसी बच्चे का आयु बराबर है, आयु सही है, 18 साल से ऊपर है और वह 50 परसेंट से ऊपर पाया है, ओबीसी का बच्चा 45 परसेंट से ऊपर पाया है, तब भी उसका जो आ, मतलब कि फॉर्म डाल रहा है उसमें लिख करके आ रहा है कि आप जो है परसेंटेज कम है और आपका जो है फलाने फलानी चीज़ कम है, ऐसा लिख करके आ रहा है, तो आपको समस्या हो रही है। तो अगर आपको समस्या हो रही है और आप चाहते हैं कि समस्या का सोल्यूशन किया जाए, यही सब समस्याएं हैं जो समस्याएं वेबसाइट, पहली बात तो वेबसाइट का बहुत बड़ा प्रॉब्लम चलता है उत्तर प्रदेश में, वेबसाइट का प्रॉब्लम है, वेबसाइट के साथ साथ आपका जो है फाइनल ईयर वाला प्रॉब्लम है, तो निश्चित रूप से डेट तो आगे बढ़ाना तय है, डेट तो आगे बढ़ाना तय है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। लेकिन अगर आप चाहते हैं आयु आपकी सही है और आपका परसेंटेज भी सही है, तब भी आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा है, इस समस्या का समाधान हो जाए तो मैं आपको बताऊंगा, पीएनपी के नाम एक पत्र लिख दीजिए, है ना। पीएनपी के नाम एक पत्र लिख दीजिए, मैं आपको पत्र दिखा रहा हूं, अगर आप यहाँ पे मैं दिखा रहा हूं उस पत्र को आप लिख दीजिएगा। और अगर आप इलाहाबाद या प्रयागराज के इर्द गिर्द के हैं तो आप इस पत्र को पीएनपी में जरूर जमा करें। बाकी आपकी इच्छा, आप करते हैं सही है, नहीं करेंगे तो भी ये सोल्यूशन किया जाएगा, नहीं करेंगे तो इनका भी इनका ही एडमिशन नहीं होगा, नौकरी नहीं दे रहे हैं, एडमिशन ले रहे हैं, है ना। अगर आप कर देते हैं तो बहुत जल्दी ये सॉर्ट आउट हो जाएगा, नहीं करेंगे तो थोड़ा सा लेट लगेगा। निवास जाति नहीं हो तो फॉर्म पड़ जाएगा। एक बच्ची ने हमसे पूछा, भैया जो यूट्यूब पर जो है फॉर्म डालना सिखाते हैं वो बिना निवास और बिना जाति के जो है फॉर्म डाल दे रहे हैं, अगर फॉर्म हमें डाल दो तो कोई दिक्कत? भैया कोई दिक्कत नहीं, आप फॉर्म डाल दीजिए, लेकिन आपके आवेदन के अंतिम तिथि के पहले आप इसे बना लेंगे तो अच्छा रहता है बस, और नहीं बनाएंगे तो भी हो जाएगा एडमिशन, ऐसी बात नहीं है कि एडमिशन नहीं होगा, एडमिशन हो जाएगा, माइनर मिस्टेक हो जाता तब भी एडमिशन हो जाएगा, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं आपको बता दूं, निवास जाति नहीं है, अगर आप निवास जाति नहीं है तो फॉर्म वगैरह जो डाल रहे हैं कैसे भी करके डाल दीजिए फॉर्म, अगर आपने फाइनल ईयर किया हुआ है। और अगर आपका जो है आवेदन की अंतिम तिथि के पहले निवास और जाति बन जाता है या आय प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र तो स्कॉलरशिप के समय लगेगा, अभी नहीं लगेगा, लेकिन बन जाता है तो बेहतर रहेगा, नहीं बनेगा तो तो भी कोई दिक्कत नहीं है ना, काउंसलिंग के समय तक बनवा लीजिएगा। और मैं आपसे एक चीज़ बता दूं, सबसे बड़ी बात यह है कि आप जो है अगर फॉर्म भरने में गलती कर दिए हैं, है ना, फॉर्म भरने में गलती कर दी है तो क्या करें। सबसे बड़ी बात है भैया फॉर्म भरने में गलती हो गई है, क्या दोबारा से फॉर्म डाल दें? अगर बहुत बड़ी गलती हो गई है, मतलब आप, आपका घर जो है दूसरी जगह है, मतलब आपका घर सीतापुर है, आपने लक्ष्मणपुर लिख दिया है, आपका घर जो है सीतापुर के बगल लक्ष्मण लक्ष्मणपुर है, आपका जिला अंबेडकर नगर, जैसे हमारा जिला सुल्तानपुर है, हम लिख दें हमारा जिला अयोध्या है, इतनी बड़ी बड़ी जब गलती आप कर देंगे तब तो भाई आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो जाएगा, निश्चित रूप से रिजेक्ट हो जाएगा। अगर आपने बहुत बड़ी गलती कर दी है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट होना तय है, और अगर फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा तो आपका एडमिशन नहीं होगा। तो आप क्या करिएगा, आप जो है आप एक काम आप करिएगा, आप दोबारा से फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। अच्छा, कुछ लोग कहेंगे दोबारा से फॉर्म अप्लाई नहीं हो पाएगा, हो हो होता है, पहले भी हुआ है, है ना, एक्सपीरियंस अनुभव बता रहा हूं कि पहले भी बच्चों को मैंने कराया है, दोबारा से फॉर्म डलवाया, कोई दिक्कत नहीं, आज एडमिशन लिए, आज उनका डीएलएड का सेकंड सेमेस्टर चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। दोबारा से आप फॉर्म डालेंगे तो आपको जो है पासवर्ड, मतलब पासवर्ड करें, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी चेंज कर दीजिएगा, और जो प्रूफ वगैरह लगाए हुए हैं उस प्रूफ वगैरह में भी कुछ इधर उधर कर दीजिए। जैसे दो प्रूफ मांगता है, एक आधार कार्ड लगा दीजिएगा, एक आप निर्वाचन कार्ड अगर आपके पास लगा दीजिएगा। अगर आपने आधार कार्ड और पैन कार्ड लगाया है तो आधार कार्ड के बाद आधार कार्ड के साथ निर्वाचन कार्ड लगा दीजिए, पासबुक वगैरह लगा दीजिए, अगर आपके पास है तो ऐसा कर दीजिएगा ना। दोबारा से आप रजिस्ट्रेशन करके फॉर्म डाल दीजिएगा। बहुत बड़ी गलती होने पर अगर अपने मम्मी पापा के नाम में एक शब्द गलत हो गया, एक अंक, एक वर्ण गलत हो गया तो कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगा काम, ठीक है, उसकी समस्या मत लीजिएगा। छोटी गलतियाँ क्षम्य नहीं है, छोटी गलतियाँ क्षम्य हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बहुत बड़ी गलती आप कर दिए हैं तो वो क्षम्य नहीं है। जैसे डेट ऑफ बर्थ है आप गलत कर दिए हैं, आप जेंडर गलत कर दिए हैं, मास्कुलिन है फेमिनिन लिख दिए हैं, तो भाई समस्या होगी तब, है ना। प्राइवेट सरकारी कॉलेज की फीस कितनी होती है? प्राइवेट कॉलेज की फीस मैंने बताया इकतालीस हज़ार, सरकारी कॉलेज की फीस दस हज़ार दो सौ रुपये होती है, और दस हज़ार रुपये कब लगता है वो भी मैंने बताया था। काउंसलिंग के समय जो है, जब आप अपने, जब आपको विद्यालय मिल जाता है और आप उस विद्यालय को अलॉट करते हैं, अभी तो आपको विद्यालय नहीं लिया जा रहा, इसके बाद आपका स्टेट रैंक जारी होगा। स्टेट रैंक जारी होने के बाद आपको जो है काउंसलिंग कराया जाएगा। काउंसलिंग में आपसे विद्यालय का चॉइस मांगा जाएगा। जिस विद्यालय को आपको मिल जाएगा, जब उस विद्यालय को आप लॉक कराएंगे, मतलब एक सीट आप उसमें बुक कराएंगे, तो आपको जो है दस हज़ार रुपया पेमेंट करना पड़ेगा, और जो आप दस हज़ार रुपया पेमेंट करेंगे वो आपके फीस में से कट जाएगा। जो इकतालीस हज़ार प्राइवेट वाला फीस है तब आपको इकतीस हज़ार जमा करना पड़ेगा, और जो सरकारी कॉलेज वाला बच्चा है वह दस हज़ार जमा कर देगा तो दो हज़ार दो सौ रुपया जमा करना पड़ेगा, है ना। तो उम्मीद करता हूँ समझ गए। फीस वगैरह इसकी आवेदन में छः सौ रुपया ओबीसी और जनरल का लग रहा है, और एस सी एस टी का जो है चार सौ रुपया लग रहा है, और दिव्यांग भाइयों का जो है सौ रुपये फीस लग रहा है। तो आप इसके बारे में टेंशन मत लीजिएगा। चार सेमेस्टर होती है, पढ़ाई वगैरह कैसी होती है आप चैनल पे जा कर के देखिएगा किस तरीके से पढ़ाई होता है। वैसे भी वर्तमान के समय में डीएलएड का, डीएलएड में कोई बड़ा चैनल नहीं है, है ना, डीएलएड के क्षेत्र में कोई बड़ा चैनल नहीं है, तो छोटे छोटे जो दुकानदार हैं वो अपनी दुकान अच्छे से चला रहे हैं, इस क्षेत्र में अपनी दुकान अच्छे से चला रहे हैं, तो आप उनकी दुकानों पर भी जा कर के पढ़ाई वगैरह कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं। नहीं तो मैं इतना कहूँगा, अगर आपको डीएलएड के लिए ऑनलाइन क्लास लेनी पड़े, आपको डीएलएड के लिए इधर उधर इधर उधर इसे इसे लुकुर लुकुर करना पड़े, तो समझ लीजिए आप बहुत पीछे जा रहे हैं। अगर डीएलएड इतना सरल कोर्स होता है तब भी आप यूट्यूब पर लुकुर लुकुर कर रहे हैं तो आप बहुत पीछे हैं। वर्तमान के समय में या भविष्य में बताऊँ तो कंपटीशन इतना ज़्यादा होगा ना कि लुकुर लुकुर करने वालों का तो ज़िंदगी में सिलेक्शन नहीं होना है। ईमानदारी से, स्वयं से और प्रतिबद्धता से पढ़ाई करने वालों का सिलेक्शन होगा। लुकुर लुकुर करते रह जाएंगे, ज़िंदगी में कभी कुछ नहीं होगा। डीएलएड का भविष्य क्या होगा मित्रों, डीएलएड के बारे में बता दूं, डीएलएड का भविष्य कोई दिक्कत नहीं है। वर्तमान के समय मैं आपसे बता दूं, मैं फिर से अपनी पहली बात बोलूंगा, डीएलएड या बीएड कुछ भी कोर्स हो, जो भी कोर्स जिस समय पर चलाया जाता है, है ना, जैसे वर्तमान के समय में डीएलएड प्राइमरी के लिए चलाया जा रहा है, जूनियर के लिए प्राइमरी और जूनियर के लिए चलाया जा रहा है। डीएलएड भले ही आगे समाप्त कर दिया जाए 2025 में, 24 में, 25 में, 26 में डीएलएड समाप्त कर दिया जाए, केवल बीएड ही चले, है ना, लेकिन कोर्स की गरिमा कभी समाप्त नहीं होगी। डीएलएड अगर प्राइमरी जूनियर के लिए चलाया गया है तो यह हमेशा प्राइमरी जूनियर में मान्य रहेगा, मान्य था और मान्य है।
इसमें आपको टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि कुछ लोग आपको 2030 का गोली देते हैं। 2030 के बाद बीएड का चार वर्षीय इंटीग्रेटेड कोर्स ही रहेगा मान्य, बाकी सभी कोर्स हो जाएंगे खत्म। तो उनसे पूछिएगा, भैया 2015 से पहले बीएड एक साल का होता था, 2019 वाले प्राइमरी वाले भर्ती में एक साल वाला नौकरी नहीं पाया है, जो 2015 में एक साल का बीएड किया था 2019 में नौकरी नहीं पाया है, पाया है नौकरी। उन्हें समझा दीजिएगा भाई ऐसा नहीं होता है, है ना। बस ज़्यादा नहीं बोलेंगे। और आपके साथ Nishant ज्ञान हमेशा है। और अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो आप इस, इस आईडी पर कमेंट करिएगा। इंस्टाग्राम नहीं चलाते चला लीजिए, फॉलो वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप फॉलो करते हैं तो भी हमें, हमें अच्छा लगेगा, और फॉलो नहीं करते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। मैसेज करिएगा, आप रिप्लाई लीजिएगा, आपका जीवन सफल हो। मैं एक कार्य करता हूँ इस क्षेत्र में, तो यह मेरी ड्यूटी के रूप में मैं इसे लेता हूँ, मैं इस कार्य को करता रहूँगा, ठीक है। और अगर आप पहली बार चैनल पे पहली बार आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और चैनल की हिस्ट्री को आप देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा यहाँ पे दुकान चलती है या पढ़ाई होता है या भौकाल चलता है, आपको खुद समझ में आ जाएगा। कोई हमें अपने बारे में कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है। आप हिस्ट्री देखिएगा चैनल पर, आपको पता चल जाएगा कि आपके लिए छात्र हित में मैंने क्या-क्या किया है अभी तक, है ना। और जो भी है, आप जो 21 बैच के बच्चे हैं उनके, उनसे भी आप पूछ सकते हैं। जिस भी कॉलेज में आप पढ़ते हैं, 21 बैच का अगर कोई बच्चा हो, डीएलएड कर रहा हो, आप उसे पूछिएगा कि आप Nishant ज्ञान के बारे में जानते हैं, तो हर एक बच्चा, उत्तर प्रदेश का हर एक बच्चा जो यूट्यूब पे वीडियो देखता है, यूट्यूब चलाता है और डीएलएड कर रहा है, 21 बैच का बच्चा Nishant ज्ञान से जरूर परिचित है। आप उससे पूछिएगा क्या वो व्यक्ति जो Nishant ज्ञान वाले सर हैं कैसा पढ़ाते हैं या क्या करते हैं, तो आपको जवाब मिल जाएगा। आपको संतुष्ट वहाँ से होना है, मैं अपने बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा, ठीक है। चलिए, आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। कोई दिक्कत होती है तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। कोई व्यक्ति आपको जो है यूट्यूब, पूरे यूट्यूब पर कोई रिप्लाई वगैरह नहीं देता है, लेकिन मैं अकेला हूं जो रिप्लाई देता हूं। क्यों? क्योंकि मैं अगर वीडियो बना रहा हूं तो कमेंट का रिप्लाई देना भी हमारा कर्तव्य है, कमाना ही हमारा कर्तव्य नहीं है। तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं रिप्लाई जरूर दूंगा। थोड़ा समय जरूर लग सकता है, किसी कार्य में मैं व्यस्त हूँ तो समय लग सकता है, लेकिन रिप्लाई जरूर दूंगा, है ना। अच्छा, अगर किसी का मैं रिप्लाई नहीं देता हूं तो नाराज ना, नाराज बहुत लोग हो जाते हैं। भाई नाराज ना मत होइएगा, क्योंकि हमारे भी कुछ सामाजिक दायित्व होते हैं जिसका निर्वहन मैं आप ही मैं कर रहा हूं, और उस सामाजिक दायित्वों के निर्वहन में मैं इस क्षेत्र में भी आ गया हूं, तो हर कुछ कार्य जो है मैनेज करके हमें करना पड़ता है, तो कोई दिक्कत आपको नहीं लेनी चाहिए उसके बारे में, है ना। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद। जब आप फॉर्म डाल रहे हैं तो सबसे बड़ी बात, एक बच्चा पूछ रहा था भैया जो इसका सर्टिफिकेट नंबर है वो क्या है, है ना, क्या डालें हम। मैंने आपका मार्कशीट बना हुआ है, मार्कशीट में जो है एक, एक ही नंबर जो है इस तरीके से आपका मार्कशीट होता है, यहाँ पर कोनों में एक ही नंबर लिखा होता है, हमने उसे डाल दिया। एक बच्चा कहता है यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट नंबर लिखा होता है, मैंने इसे डाल दिया। तो भाई आप अगर कुछ भी डाल दिए हैं तो इससे आपको टेंशन नहीं लेनी है ना, इससे आपको टेंशन नहीं लेनी है। बस यह एक इंडिकेशन के लिए डाला जाता है कि आपने फॉर्म जो मतलब कि जो आपने रिजल्ट, जो मार्कशीट आपने प्रयोग किया है, जिस अंक का आपने प्रयोग किया है, क्या उसी मार्कशीट का आपने प्रयोग किया है? विशेष करके डालना तो यही है, यही जो कोने लिखा गया वही डालिएगा, है ना। लेकिन आप अगर इसे भी डाल दिए हैं तो आपको समस्या नहीं लेनी है, है ना, कोई भी दिक्कत नहीं लेनी। महज एक इंडिकेशन के लिए किया जाता है, वेरिफिकेशन के लिए कि आपने जिस मार्कशीट से या जिस मार्क का प्रयोग किया है उसका वेरिफिकेशन कहाँ से किया जाए, है ना। बस इसी वजह से मैं इस वीडियो को दोबारा से रोक करके बनवाया, ठीक है। चलिए, धन्यवाद।